पूरा देश आज गणतंत्र दिन मना रहा है, लेकिन क्या आपको पता है कि पूरे देश में उस वक्त एक ऐसी रियासत थी जब सरदार पटेल ने राजा रजवाड़ाओं से कहा कि वो भारत में शामिल हो जाए, तब ये प्रांत के राजा ने सबसे पहले सरदार पटेल को कहा कि हम लोग भारत के साथ शामिल होने के लिए तैयार हैं। वो है गायकवाड़ परिवार। जी हाँ, बड़ौदा का गायकवाड़ परिवार एक ऐसा परिवार था, ऐसे राजा थे उनके जिन्होंने सबसे पहले भारत में शामिल होने का फैसला लिया था। आज हम बात करेंगे इसके बारे में बड़ौदा के राजा Samarjit Singh और उनकी पत्नी राधिका राजे जी से। आप दोनों का स्वागत है। Happy Republic Day.
Happy Republic Day.
Thank you, आप सबको भी हैप्पी रिपब्लिक डे।
तो जैसे कि आज रिपब्लिक डे है, पूरा देश मना रहा है, तो थोड़ा हम इतिहास की बात करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब सरदार पटेल जी ने 500 राजा रजवाड़े को भारत के साथ मिलाने की बात की थी, तब बड़ौदा एक ऐसा स्टेट था जिन्होंने सबसे पहले हाँ कह दी थी।
जी हाँ, बड़ौदा एक प्रोग्रेसिव स्टेट था। सयाजीराव महाराज जिन्होंने ये शानदार महल बनाया, उनकी इच्छा थी कि जल्दी में जल्दी से ब्रिटिश राज ये देश से निकल जाए आ, और एक इंडिपेंडेंट इंडिया बाहर निकले, क्योंकि जिस तरह से ब्रिटिश चला रहे थे और फ़ायदा ले रहे थे देश का, और लोगों को उस कोई उसमें बिल्कुल जिस तरह से लोगों को ट्रीट भी किया जा रहा था, उन्होंने समझा कि इससे बाहर निकलने के लिए ब्रिटिश को हिंदुस्तान छोड़ने की आवश्यक ज़रूर ज़रूरत थी और इसीलिए वही सेंटिमेंट लेके आगे जब सरदार पटेल को ये जवाबदारी सौंपी गई थी सभी राज्यों को जोड़ने के लिए, तब वह बड़ौदा आए थे। बड़ौदा एक इक्कीस गन सलूट का स्टेट था, पांच गन सलूट स्टेट थे, उसमें से एक बड़ौदा भी था इक्कीस गन सलूट का। और गुजरात और सौराष्ट्र में सबसे ज़्यादा राजवी परिवार थे, स्टेट थे। और सरदार पटेल ने जब महाराजा प्रताप सिंह को अप्रोच किया उसी समय कि अगर जो बड़े स्टेट एक नए इंडियन यूनियन में आ जाए तो जो छोटे-छोटे स्टेट है वो अवश्य बिल्कुल पीछे-पीछे आएंगे। और वही हुआ, जब बड़े स्टेटों ने एक दिशा दी, दूसरे स्टेट काफ़ी जो छोटे-छोटे थे वो काफ़ी पीछे-पीछे एक वही समझ से आगे बढ़ के एक नए हिंदुस्तान के लिए जुड़े उस समय।
और जैसे कि हम इतिहास में पढ़ रहे थे कि डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर, जिसको पूरे देश में काफ़ी लोग मानते हैं, महाराष्ट्र से आते हैं, और ये कहा जाता है कि उनको फेलोशिप भी उस ज़माने में राजा साहब ने दी थी।
तो कैसे उनके संपर्क में वो आए थे?
ऐसा अ, अ, सुनने में आता है कि जब वो एक छो, छोटे ही लड़के बालक थे तब उनको बम्बई में जहाँ पे बड़ौदा का महल था वहाँ पे सयाजीराव से मिलने एक ये छोटे बच्चे को लाया गया था कि ये बहुत ही तेज़ और विद्वान बच्चा है, पर इसको पढ़ाई का और शिक्षा का मौका नहीं मिल रहा है, उसको क्लास में बैठने का मौका नहीं मिल रहा है, उसको एकदम ही एक तुच्छ व्यवहार किया जाता है। और तो उसी तब से ही उन्होंने उनका शिक्षण का ज़िम्मा अपने ऊपर लिया। और उन दिनों अगर राजा एक अपनापन दिखाएं प्रजा की तरफ या किसी भी एक जाति की तरफ जो पिछड़ी जाति या जैसे भी आप समझें, तो एक स्वीकारता आ जाती है समाज से भी। और यही चला उनका सिलसिला। सो उनका चाइल्डहुड से ही उनका एजुकेशन का ज़िम्मा महाराजा सयाजीराव ने और बड़ौदा स्टेट ने लिया। और फिर आगे जाके जो उन्होंने इंग्लैंड में पढ़ा और अमेरिका में पढ़ा, वो पूरा श्रेय सयाजीराव महाराज को।
सी औरबिंदो का भी काफ़ी नाता रहा है बड़ौदा से।
जी हाँ, सयाजी राव का एक, एक ये एक ख़ास बात थी उनकी कि ये कहीं कहीं से भी पूरे देश से विदेश से ये हीरे ले आते थे और औरबिंदो उसमें से एक थे। औरबिंदो उनके एक प्राइवेट सेक्रेटरी की तरह पहले आए सयाजीराव महाराज के, और उसके बाद सयाजीराव महाराज ने उन्हें पहला बड़ौदा कॉलेज का एक प्रिंसिपल भी बनाया। अभी भी महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी में उनकी एक जो उन, उनका जो ऑफिस है अभी भी वहाँ कोई बैठता नहीं, अभी भी मेन डोम के वहाँ एक उनका छोटा सा ऑफिस है, वहाँ से ही महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी एक ग्रो हुआ, उसे उसे बढ़ती गई, जो कॉलेज से एक यूनिवर्सिटी बन गई उसी समय। आ, उसके बाद औरबिंदो ऑरोविल चले गए और काफ़ी कुछ हुआ, लेकिन काफ़ी जब वो सेक्रेटरी थे प्राइवेट तो काफ़ी इंटरेक्शन था सयाजीराव महाराज के साथ। काफ़ी सारे सयाजीराव महाराज के वो स्पीचेस भी लिखते थे उसी समय इंग्लिश में। आ, उसी समय मैं मानता हूँ कि जो आ, शायद एक फ्रीडम फाइटर की तरह जो औरबिंदो का एक जो एक रोल रहा है और सयाजी राव का भी जो क्लैरिटी उसी समय एक बाहर निकल आया है कि ये देश को अंग्रेज़ों से दूर करना है, तो ये सब उसी समय ये मैं मानता हूँ कि सब कुछ हो रहा था, क्योंकि महाराजा सयाजी राव ने बाहर भी लेटर ऑन जो उनकी लाइफ में, क्योंकि स्कॉटलैंड यार्ड उनके पीछे थी, लोगों को मालूम नहीं कि ब्रिटिशों ने उनके पीछे स्कॉटलैंड यार्ड लगाई थी कि इन्हें कैसे भी करके इन्हें पकड़े और इनको राजा की तरह से निकाल दे, क्योंकि ये फ्रीडम फाइटर्स को सपोर्ट कर रहे थे उसी समय। वहाँ बाहर बैठ के, इंग्लैंड में बैठ के उन्हें फ्रांस में मिलते थे, दूसरे विदेशों में मिलते थे, लेकिन उनके जाल में कभी आए नहीं सयाजीराव महाराज। और आ, उनका ये बिल्कुल एक देन था ये देश के लिए, मैं समझता हूँ।
पंडित राजा रवि वर्मा के बहुत सारे ओरिजिनल पेंटिंग्स इस महल में है और करीब 12 साल तक जो है वो यहाँ राजा जी के संपर्क में थे। उस वक्त के कई सारे उन्होंने पेंटिंग्स बनाई, जैसे सबसे बड़ी फेमस पेंटिंग जो लक्ष्मी और सरस्वती की जो है वो भी यहाँ पर है। तो आपने उनकी आर्ट्स को कैसे रिवाइव किया है अभी?
Um, हमने उनकी याद और उनकी आर्ट को uh, अपने जितने अपने हद तक हम उनके मेंटेन कर सकते हैं वो किया है। और उनकी जो प्रतिमा है उनको हमने अब हम डिजिटाइज करके कैनवस पे प्रिंट करते हैं, इसको लोगों को लगे कि कुछ वो अपना एक रवि वर्मा का एक टुकड़ा, एक आर्ट का हिस्सा अपने साथ घर ले जा सकें।
और उनकी सिग्नेचर सर्टिफिकेट पे है।
जी।
<laughs>
जी, काफ़ी लोग ले जाते हैं और वैल्यू करते हैं।
हाँ।
और मेरी तो खैर एक छोटी सी सिग्नेचर है एक सर्टिफिकेट पे, लेकिन जो कला थी रवि वर्मा की और एक सोचना आज के आज के दिनों में कि कोई एक आर्टिस्ट को उसी समय 11-12 साल यहाँ रखना और उन्हें पूरा एक महल एक तरह से सौंप दिया गया था कि इसके दीवाले पे आप पूरे आप पूरे आपके पेंटिंग लगेंगे, तो बिल्कुल सयाजीराव महाराज को भी जो रवि वर्मा का उसी समय जो उनका एक उनकी कला थी, उनकी आर्ट थी, उनकी जो जिस प्रकार का उन्होंने कला किया तो उनको बहुत खूबसूरत लगा। किसको मालूम था सौ साल बाद ये रवि वर्मा क्या होंगे, आज उनकी आर्ट की वैल्यू क्या होगी। लेकिन आर्ट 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 एक ऐसी चीज़ होती कि जब आप देखते हो अच्छा दिखता है तभी आप उसे परसू करते हो, प्रमोट करते हैं। तो सयाजीराव ने यही किया। उसके अलावा भी रवि वर्मा के अलावा भी बाद में नंदलाल बोस को प्रमोट किया। हमारे जो जो हमारे कीर्ति मंदिर है, जो हमारी छतरी है जो बड़ी है, उसमें नंदलाल बोस का एक म्यूरल, बहुत शानदार म्यूरल है वहाँ पे।
अभी वक्त एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद हम बात करेंगे इस महल के बारे में।
ब्रेक के बाद आप सभी का फिर से स्वागत है। जैसे कि ये महल का जो आर्किटेक्ट हम देखें तो it's a mixture of Islamic as well as Hindu का भी है, गोएथिक भी दिखता है इसमें, रोमन का भी कुछ स्टैचूज उस टाइप के हैं, इट्स अ मिक्सचर।
बिल्कुल, बहुत ही खूबसूरत इमारत है और इतनी सदियों की उसमें अलग-अलग श्रेणियों की, अलग-अलग शैलियों की आपको इसमें एक झलक दिखेगी। जैसे आपने कहा Roman, Greek, Indian, Jain, Rajput, Hindu, Islamic, आप जो भी आप जहाँ पे भी आपको देखेंगे आप एक अलग ही एक कला का एक रुतबा दिखेगा आपको। बहुत ही डिटेल में और बहुत ही सोच के और प्रेम से ये इमारत बनाई गई है। इसमें आप स्टोन काम देखेंगे, आप लकड़ी का काम देखेंगे, आप स्टेन ग्लास देखेंगे, आप पेंटिंग्स देखेंगे, दूसरे जो आप ऑब्जेक्ट्स देखेंगे विश्व भर से जो लाए गए हैं, एक एक इतनी उच्च कोटि की हैं और एक एकदम ही एक इंस्पायरिंग माहौल बना देती हैं।
और सिर्फ 11 साल में बनी है, सिर्फ 11 साल में इतनी बड़ी इमारत।
जी, आज एक छोटा सा घर भी तीन साल लगता है उसे। और ये जो आप स्टोन देख रहे हैं, ये सौराष्ट्र से धांगध्रा का सैंडस्टोन इसे कहते हैं और वहाँ से आया है ये सैंडस्टोन। उस ज़माने में जहाँ ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन जो थे उस समय, लेकिन वो सभी यहाँ फिर इसके ऊपर जितना कार्विंग है ये पैलेस में, आप टावर तक जा जाइए वहाँ भी कार्विंग है। कभी सोचते कि हाँ कार्विंग कौन देखेगा, लेकिन वहाँ भी कार्विंग है। और इसके अलावा आर्किटेक्चर तो एक है, लेकिन हमें जो चैलेंजेस आती है मेंटेन करने में वो ये इंजीनियरिंग आती है। लेकिन इसका इंजीनियरिंग भी उसी समय का इतना एडवांस था कि आप जो डोम देख रहे हैं उसके अंदर एक अस्सी हज़ार लीटर की पानी की टाँकी है उसके अंदर। अब वो कैसे कंस्ट्रक्ट किया, कैसे, अब हम भी कभी-कभी जब ऊपर जाते हैं देखते हैं क्योंकि मेंटेनेंस के इश्यूज आते हैं। वैसे ही इसके लिए पानी की व्यवस्था आजवा जो सरोवर था वहाँ से एक डायरेक्ट लाइन आती थी यहाँ पे। इसके इलेक्ट्रिसिटी के लिए एक पावर हाउस था जो पास में यही है, आ, उसी समय डीसी करंट हुआ करता था तो वो था। फिर बाद में इसमें लिफ्ट भी दो तीन लिफ्ट लगाए गए। आ, अब ऐसे कभी-कभी हम हमें भी मालूम नहीं था कि ये कब लगाई गए, ऐसे दिखता है कि पहले से ही शुरुआत से लगाई गए। लेकिन तो काफ़ी इंजीनियरिंग भी इसकी काफ़ी मॉडर्न थी और जिस प्रकार का ये स्ट्रक्चर है इस पे दरवाजे नहीं है, तो आज हमें <laughs> बहुत बड़ी तकलीफ आती कि दरवाजे नहीं है, कब कब घर कैसे बंद करें हम रात को। लेकिन अब ये महल है, सयाजी राव ने बनाया उसी समय, काफ़ी लोग थे उस स्टेट के सब समय, और बिल्कुल ही सुंदर महल है ये।
जैसे कि बड़ौदा की बात करें तो वडोदरा जो है वो सांस्कृतिक नगरी मानी जाती है। जैसे आपके वहाँ गणपति भी इतने धूमधाम से मनाते हैं, मैंने सुन, सुना है कि आम जनता भी आके गणपति का दर्शन कर सकती है और उतनी ही बड़े पैमाने पर आप नवरात्रि भी मनाते हैं।
जी
जैसे इस बार भी आपकी नवरात्रि काफ़ी अच्छी हुई थी।
जी। तो ये परिवार ने हमेशा प्रोत्साहन दिया है और सपोर्ट दिया है आ, सब सांस्कृतिक एक्टिविटीज़ को। और गणपति तो हमारे घर में आते ही आ रहे हैं और उन दिनों हाँ दरवाजे खुले होते हैं पूरे शहर के लोगों को आने के लिए और वो आके दर्शन करते हैं हमारे गणपति के। और ये जो गरबा हमने स्टार्ट किया है ये तकरीबन दो दो हज़ार उन्नीस से हमने स्टार्ट किया और उसका यही मकसद था कि हम एक हमारा जो चैरिटी है 1914 में महारानी चिमनाबाई ने महारानी चिमनाबाई स्त्री उद्योगालय की स्थापना की थी, जहाँ पे नारी सशक्तिकरण का काम होता है और उसके जो भी प्रोजेक्ट्स होते हैं उसके लिए फंड रेजिंग का ज़रिया है ये गरबा।
जैसे मैं अपने दर्शकों को बताना चाहूँगी कि महाराजा जो है उन्होंने रणजी के लिए भी खेला है। जी हाँ, वो बहुत अच्छे क्रिकेटर्स हैं और ये जो गोल्फ क्लब आप देख रहे हैं ना, उसमें वो हर रविवार को सुबह आपको जो है गोल्फ खेलते हुए दिख जाएंगे। सही कहा मैंने?
जी हाँ, हमारे परिवार में क्रिकेट बहुत डोमिनेंट स्पोर्ट था।
और वडोदरा ने बहुत अच्छे बड़े क्रिकेटर्स दिए हैं देश को।
जी जी, और उसी वजह से महाराजा प्रताप सिंह राव जो एक खुद स्पोर्ट्समैन थे, मेरे ग्रैंडफादर, और उनके वजह से एक बड़ौदा के पास एक क्रिकेट एसोसिएशन है जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल के साथ जुड़ा हुआ है, और उसी वजह से इतने सारे क्रिकेटर्स को एक मौका मिलता है नेशनल इवेंट में खेलने के लिए। लेकिन हमारे परिवार में क्रिकेट का महिलाओं भी फॉलो करती थी। मेरी ग्रैंड मदर राजमाता शांता देवी, उनके साथ मैं काफ़ी टीवी में उस समय क्रिकेट मैचेस देखते थे और वो रणजी ट्रॉफी मैचेस भी देखती थी। और मैं खुद बड़ौदा के लिए अंडर 15 से लेके रणजी ट्रॉफी तक खेला और ये पूरा देश मैं ट्रेन में घुमा हूँ, फिरा हूँ। लेकिन जल्दी भी छोड़ दिया मैंने क्रिकेट। अब एक समय था कि क्रिकेट चूज़ करना एज अ करियर ऑप्शन था या कुछ और पढ़ाई परसू करूँ, लेकिन अब क्रिकेट को छोड़ दिया उसी समय। और फिर गोल्फ आया और गोल्फ को आगे लेते लेते आज एक ये मैंने 2004 में ये गोल्फ कोर्स बनाया जो पैलेस के बिल्कुल अराउंड द पैलेस है और सभी गोल्फ होल्स से आप एक पैलेस का दृश्य दिखता है आपको। आ, और मुझे लगा कि एक गोल्फ कोर्स एक एक ऐसी चीज़ है जो सुंदर भी लगे पैलेस को, ये पैलेस को एक बढ़ावा भी दे सके और लोग भी आ सके, क्योंकि ये एक महल ऐसी चीज़ है कि हम पांच है परिवार के जो रहते हैं इसमें, लेकिन ये बनाया है कि लोग आते रहे ये पैलेस में, एक वाइब्रेंसी रहे ये पैलेस में। तो जो कुछ भी अभी एडिशंस हमने करे हैं वो इस तरह करे कि यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये पैलेस को अलग-अलग तरीके से एंजॉय कर सके।
और इस पैलेस की सबसे अच्छी बात मुझे लगता है ये पूरे भारत का एकमात्र महल ऐसा होगा जहाँ पर राजवी परिवार रहता है, उसके बावजूद भी पब्लिक के लिए खोल दिया गया। ऐसा कहीं और कहीं देखा नहीं है अभी तक इंडिया में ऐसा। और ये बहुत अच्छा किया है आपने कि पब्लिक के लिए खोल दिया है। और काफ़ी सारे लोग आते, कितने लोग आते होंगे रोजाना यहाँ?
यहाँ तो ढाई से तीन लाख हर साल आ जाते, बढ़ते जा रहे लोग। आ, और पहले, पहले 93 94 में ये जब तक जहाँ से ये हमने थोड़ा इसे खोल दिया लोगों के लिए, काफ़ी लोग आते थे और फिर किसी ना किसी को पूछ के यहाँ एक लोग आके देखते थे। लेकिन एक मैं ट्रैवल करते, मैंने वो एक किताब थी लोनली प्लैनेट, उस समय हम लोग फॉलो करते थे, उसमें काफ़ी नेगेटिव रिव्यू देखे मैंने वडोदरा के, और ख़ास करके पैलेस के कि किसी को अलाउड नहीं है, ये नहीं है। तो उसी से एक मेरे एक मुझे लगा कि ये बिल्कुल खोलना चाहिए पैलेस, ये बनाया इतना सुंदर, लोग आके, तो उसी समय मैंने एक डिसीजन लिया कि इसे खोले। और तब से हमने काफ़ी उसमें ऑडियो टूर भी ऐड किया है, काफ़ी रूम्स थोड़े खोल दिए, और अब लोग भी आके अप्रिशिएट करते हैं। अब काफ़ी लोग ट्रैवल करते हैं और, और स्पेशली कोविड में, पैंडेमिक में तो काफ़ी लोग बाहर भी नहीं जा सके, तो काफ़ी हमारे देश के लोग यहाँ आके जो कभी नहीं तो देखते नहीं, वो लोग उन्होंने भी आके ये पहले महल को देखा। तो अच्छा लगता है कि लोग, लोगों को भी अच्छा लगता है कि हमारे देश में ऐसी कुछ चीज़ें हैं जो इतनी अच्छी बनाई गई है।
आपकी बात करें तो आप वाकानेर स्टेट से आती हैं और आपके फादर आईएएस थे।
जी। जी।
आपने खुद दिल्ली में अपना एजुकेशन लिया श्री राम लेडीज स्कूल से, प्लस आप खुद जर्नलिस्ट रही है, तो कैसे पॉसिबल होता है ये एक रॉयल फैमिली के लिए कि वो नौकरी भी करे, जैसे आपने की थी जर्नलिज्म, जर्नलिस्ट की इंडियन एक्सप्रेस में शायद, हाँ, तो कैसे पॉसिबल हुआ ये?
जी। मेरे फादर क्योंकि खुद एक वर्किंग पर्सन थे, उनके दादाजी ने जो तब महाराणा थे वांकानेर के, उन्होंने ये पूरा हिंदुस्तान का ये इंडिपेंडेंस स्ट्रगल देखा था और उनको मानना था कि राजी परिवारों को भी आगे बढ़ने के लिए अपने आप को बदलना होगा। और इसीलिए मेरे फादर ने आईएएस ज्वाइन किया और वो his whole life he was working, एक ट्रांसफरेबल जॉब था, एकदम ही हमने वर्किंग क्लास माहौल में मैं बड़ी हुई हूँ।
इसलिए वो मेरे में बहुत एक इच्छा थी कि मैं भी कुछ पढ़ूँ, खुद अपना अपने पैरों पे खड़े होने की एक क्षमता हो मुझमें, और इसीलिए बहुत इनकरेजमेंट मिला था मेरे फादर से, और बहुत रिस्पेक्ट और आदर मैंने देखा जब साल में काम कर रही थी मेरे परिवार से, जो ज़्यादातर हमारे परिवारों में नहीं दिखता है, ज़्यादा इनकरेज नहीं किया जाता है गर्ल्स को काम करने के लिए, तो वो मुझे बहुत प्रोत्साहन मिला घर से। और वो दो साल जो मैंने जर्नलिज्म किया उससे मैंने बहुत कुछ सीखा, बहुत एक्सपोजर मिला, बहुत ही एक कॉन्फिडेंस आया, और मुझे लगता है कि जो मैंने उन सालों में सीखा, और ऑफ कोर्स आईएएस ऑफिसर की बेटी होते हुए दुनिया भर में घूमते हुए, हिंदुस्तान भर में घूमते हुए जो देखा, वो अभी भी मैं उसमें अमल कर रही हूँ, उससे मैं मेरी मदद करता है ये जीवन में।
तो आप दोनों कैसे मिले?
हम लोग दिल्ली में मिले, हमारा एक अरेंज्ड मीटिंग हुआ।
अच्छा।
आ, हमारी मेरी जो बड़ी बहन है जो जिनकी शादी जसदन में हुई है और मेरी फूई भी वहाँ पे है, उनकी भी शादी हुई थी, तो वो इनके फूई को जानती थी जो भावनगर में थी और फैमिली
हम फैमिली फ्रेंड्स थे
अच्छा, ओके।
फ्रेंड्स थे।
उन, हाँ, मेरे नाना ना।
तो उन्होंने बात चलाई और फिर उसके बाद हमने हम हमारी मुलाकात हुई दिल्ली में और फिर 2001 में हमारी मुलाकात हुई और 2002 फरवरी में शादी हुई।
और जैसे कि हमने एक फ़ोटो आपकी देखी थी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ में, वहाँ लगी है एक फ़ोटो। जैसे कि जब प्रधानमंत्री गुजरात के चीफ मिनिस्टर थे और 2014 में जब उन्होंने लोकसभा का चुनाव लड़ा, उस वक्त वो बनारस से चुनाव लड़े थे और बड़ौदा से लड़े थे। बड़ौदा में जो उनका जो नामांकन पत्र भरा था उसमें राजमाता ने जो है उनको सपोर्ट किया था।
जी।
तो किस तरीके का नाता रहा है आपका?
आ, मोदी जी आ, वडनगर से वडनगर के हैं और वहाँ बड़े हुए। वडनगर बड़ौदा स्टेट का हिस्सा हुआ करता था, महसाना डिवीज़न का। तो बड़ौदा स्टेट में बड़े होने से उनको काफ़ी लाभ मिला क्योंकि सयाजी राव महाराज का एक शिक्षण पे काफ़ी जोर था। जो कुछ किया महाराज सयाजी राव ने, क्योंकि जिस तरह से महाराजा सयाजी राव आए गादी पे, उन्हें अडॉप्ट किया गया और उन्हें लगा कि एक एजुकेशन का महत्व, तो उनका जो कुछ एफर्ट रहा एजुकेशन पे रहा और उसी का लाभ मोदी जी या जो कोई लोग थे उसी समय स्टेट में उन्हें मिला। मोदी जी को बहुत कुछ मालूम है सयाजीराव महाराज के बारे में। अभी कभी भी कहीं भी बात वो करते हैं राजवी परिवारों के, तो सयाजीराव महाराज उनकी बातों में आ ही जाते हैं। और ख़ास करके एजुकेशन है कि विमेंस लिबरेशन और मूवमेंट की वजह से, तो आ, उन्हें एक जब वडोदरा से उन्होंने नक्की किया खड़े रहने के लिए, आ, उनकी इच्छा थी कि हमारे परिवार से एक सपोर्ट मिले, क्योंकि एक शहर में एक इतना बड़ा सयाजीराव महाराज और उसके बाद प्रताप सिंह महाराज ने बहुत कुछ किया शहर के लिए, तो उन्हें एक हमारे परिवार से एक इच्छा थी कि एक सपोर्ट करे। बाकी जीतने ही वाले थे, काफ़ी बड़ी मार्जिन से वो जीते, लेकिन एक मैसेज भी गया कि एक, एक बड़ौदा के परिवार से, राजमहल से भी एक कोई सपोर्ट कर रहा है और एक चाय वाला भी सपोर्ट उन्हें कर रहा था, जहाँ काफ़ी समय उन्होंने यहाँ निकाला। तो उसी तरह से हमारे राजमाता जी, उनकी इच्छा थी कि राजमाता जी सपोर्ट करें।
चलिए, हमसे बात करने के लिए थैंक यू, धन्यवाद।
Thank you.
धन्यवाद।